आज के इस वर्चुल रिव्यू मीटिंग में हमारे बीच में उपस्थित और आज के हमारे इस बैटक के मुख्य वक्ता के रूप में उपस्थित भारत के यशश्वी प्रधान मंत्री सम्मान्य शी नरेंद्र मौधंजी आज के इस वर्चुल मीटिंग में उपस्थित पूर्व में हमारे राष्ट्री अध्यक्ष रहे वर्तमान में रक्षा मंत्री सम्मानी राजनाज सिंग जी निवर्तमान अध्यक्ष और भारत के ग्रिह मंत्री सम्मानी अमिश्थ भाईशा जी सभी केंद्रिय मंत्रिगंद, हमारे राष्ट्रिय पदाधिकारी और हमारे प्रदेश में उपस्थित सभी प्रदेश के मंत्रिगंद, पदाधिकारी गंद, प्रदेश के अध्यक्ष और हमारे सभी कारेकरता बंधु जो इस virtual meeting में उपस्तित है मैं सबकी ओर से सम्मानिय प्रधानमंत्री जी का इस बैठक में आने का उनका स्वागत भी करता हूं और उनको धन्यवाद भी देता हूं कि उन्होंने अपना कीमती समय पार्टी के लिए और पार्टी की गतिविधियों को जानने के लिए और उसको दिशा निर्देश देने के लिए अपना बहुमूली समय दिया है मैं उसके लिए विश्तिकत रूप में और सभी पार्टी के तरफ से कारकरताओं के तरफ से उनको इसके लिए धन्यवाद है पार्टी की प्रती आपका समर्पन और पार्टी की प्रती आपका लगाओ यह सर्विधित है भारत सरकार की बड़ी जिम्मेवारी प्रधान सेवक के रूप में निभाते हुए पार्टी की हर छोटी बात पर भी अपना ध्यान रखना सहयोग करना समय समय पर हम सब को गाइड करना ये हम सब लोगों ने देखा है और ऐसे प्रधान मंत्री जब जो विश्चु की सक्षियत है वो हमारे पार्टी के लिए महत्रपून समय अपना देते हैं तो वह सच में हम सब को प्रेड़ना देता है करोडों कारेकरटाओं को प्रेड़ना देता है ये मैं कहना चाहता हूँ अभी साल के प्रारम में जब कोरोना संक्रमन की आहत हुई तो तब से लेकर आज दिन तक आप में जो नित्वत प्रदान किया है वो दुनिया को दृष्टी और दिशा देने वाला है जब बड़े बड़े देश, शक्तिशाली देश अपने आपको इस कोरोना संक्रमन के आगे असहाए महसूस कर रहे थे तो आपके फैसले, आपकी जन्भगिदारी, जन्ता को साथ लेकर चलने की बात सरकारों को, प्रदेश सरकारों को कौपरेटिव फेडरलिजम में अपने साथ जोड़ करके चलने की बात और महत्वकून फैसले, बोर्ड फैसले, जैसे लॉकडाउन करना, यह आपने लिया और इसकी तारीफ और इसकी ध्वनी, विश्व के संगठनों ने भी उठाई और उन्होंने बताया कि जो रास्ता, प्रधान मंत्री मोदी जी ने भारत के लिया है वह अनुकरनिय है और उस रास्ते के तरफ हम सब को चलना चाहिए यह बात उन्होंने कही इसके साथ साथ आपने जो एकनॉमिक पैकेज समय समय पर उसकी वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन ने भी तारीफ की उन्होंने का प्राइमिन्स्टर मोदी जोंड अट अड्रेस्ट भी पैकेज दिया तो फिर वर्ल बेंक और हमारे यूएन दोनोंने इस पैकेज की तारीफ की और कहा कि यह अनुकरनिया है अन्य देशों को भी इस के बारे में सोचना चाहिए इसलिए हम ये कह सकते हैं कि आपके नेत्रित्व में जहां दूनिया उसको अनुकरन कर रही है वहां आपके नेत्रित्व में देश सुरक्षित है और यह जो हम लोगों ने कभी सोचा नहीं था ऐसी संक्रमन उस संक्रमन से लडने का तरीका जो कभी किसी ने experience नहीं किया था उसको भी आपने दृष्टी दी दिशा दी और उसको लड़ने के लिए पार्टी को भी प्रेरित किया है इसके लिए मैं विशेश उपसे आपका धन्यवा दी जब ये कोरोना का संक्रमन आया तो ये दो तरीके के तर्जूर्बों के साaz आया और दो तरीके की तकलीफ़ों के साथ आया पहला तो कोरोना के साथ लड़ाई कैसे लड़ी जाये क्योंकि दुन्या में इसका कोई उदार्ण मही दा और दूसरा लोग डाउन लगाने के कारण जो तकलीफे आएंगी, जो दिक्कत आएगी, जो समस्याए आएएंगी, नित्र प्रति दिन आएगी, उससे कैसे निप्टा जाए, एक दो प्रशन खड़े थी मुझे याद है, कि आपका मार्क दर्शन और हम सब को पार्टी वालों को उसी सरे मिला और आपका संदेश मिला, और आपने कहा ये चैलेंग है सरकार के लिए, लौक डाउन को सफल भी करना है, और हमारा कोई भी गरीब व्यक्तिब, भाई मजदूर, किसान, किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए, उसके मर्म लगाने का काम, उसको समवेदना के साथ सम्हालने का काम यह पार्टी को करना होगा, और करोड़ों कारे करताओं तक पहुँचना होगा, करोड़ों लोगों तक पहुँचना होगा, लाकों कारे करताओं को यह आपने संदेश नहीं, आपने कहा, सब की हमको चिंता करनी है, और वो हमको कमताशन के साथ करनी है, उनके दर्द को सबसे पहली बात तो यह थी कि हम करोड़ों लोगों तक पहुंचे लिए कैसे कनेक्टिविटी का विशेय था साथ ही साथ हमारे सभी लोगों के मन में कोरोना का संक्रमन कितना भैयाना खोगा उसका असर कितना पड़ेगा इसका भी डर था लेकिन आपके बताएं रास्ते पर आपने सुझाओ दिया कि वर्चल मीटिंग की जाए डिजिटल टूर्स का इस्तमाल किया जाए और उसको भ्यान में रखते हुए हम लोगों ने डिजिटल टूर्स का इस्तमाल किया वीडियो कॉन्फरेंस प्रारंब किये कारे करताओं को जोडने का काम इस माध्यम से हुआ है मुझे खुशी है आपको बताते हुए कि मुझे मिला करके हमारे सभी राष्टिय पदादिकारी प्रदेश के अध्यक्ष प्रदेश के संगत्र मंत्री ने समय समय पर वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से लगबग चा चार हजार वीडियो कॉन्फरेंस की है चार हजार वीडियो कॉन्फरेंस और ये लॉगडाउन के वस्था में की है मैं आज को जोडनी रहा हूं वीडियो कॉन्फरेंस अभी भी चली है लेकिन लॉगडाउन के वस्था में चार हजार वीडियो कॉन्फरेंस की और धाई ल धाई लाग लोगों तक पहुँचने का काम किया वहीं हमने आडियो विरिज के माधियम से आडियो विरिज के माधियम से साथ सो आडियो विरिज किये और करकर कारे करताओं को जोडने का काम किया लगबग सतर लाग कारे करता इसके साथ जुड़े और audio conference से उनको message गिया इस message के कारण जो हम लोग सुनते थे कि देव दुरलब कारे करता यह कारे करता जाग उठा इसने सारी चीजों को संभाल लिया नीचे boost तक activate हो गया और आपने, मुझे याद है जब हम feed the needy का कारे करें कर रहे थे तो आपने बहुत बारी की से सभी कारे करमों में अपनी रुची दिखा करके हमें सुझाओ दिया था feed the needy कारे करम कैसे हो सकता है हम किस तरीके से distribute करेंगे आरोग यो सेतू के साथ कैसे जोड़ा जा सकता है PM care fund के साथ लोगों को कैसे समावेश किया जा सकता है फेस कवर लगाने के लिए हम कैसे प्रेरिट कर सकते है उस समय हमारे पास ऐसी सिती थी कि एक भी फेस कवर तयार नहीं हो रहा था और आज हम यह कह सकते है कि हमारे ही कारे करताओं ने पांच करोड फेस कवर बना करके जंता तक पहुँचाया है इस बात को हम आपको बताने चाहिए बहुत से काम जो सोचा नहीं था कैसे ये एक तो हमारी दिक्तिय थी कि हमने आपदा का काम एक विशेश ठान पर एक विशेश समय के लिए किया था लेकिन पैन इंडिया सारे देश के लिए और ये लंबे समय तक करना कब तक करना इसका अंदाजा ना होना और फिर भोजन पैकेट जरुरत मन तक पहुचाना यह हम सब के लिए जो चैलेंज था लेकिन आप जिस तरीके से हमें हमेशा प्रेजित करते रहे करोडों कारे करताओं ने इस काम में अपने आपको समावेश किया जोडा और इस काम को अंजाम दिया यह मैं कहना चाहता हूँ इसको हमने आगे बढ़ाया आज हम यह कह सकते हैं कि लगबग 22 करोड हमारे कारे करताओं ने फूड पैकेट्स इन अरसर दिनों में पहुचाया 22 करोड फूड पैकेट्स भोजन की वेवस्था की लगबग 5 करोड राशन किट जिसको हम लोगों ने मोधी राशन किट के नाम से वो बड़ा पॉप्लराइज हुआ लोगों ने उसको पसंद किया और मोधी किट के नाम से जो बाटा गया वो 15 दिन का राशन 20 दिन का राशन और एक महिने का राशन ऐसे 5 करोड पैकेट बाटे हैं भारतिय जनता पार्टी के कारे करता होने ये हम आप से मैंने आपको बताया कि 5 करोड से ज़्यादा फेस कवर बाटे गए सभी महिला मंदल लगी सभी महिला मोर्चा लगे सभी सेल्फ हेल्फ ग्रूप लगे और सभी एंजियोस को महिला मंदल ने प्रेडित करके इसमें जोड़ा और मंत्राले के साथ भी संबन जोड़ करके इसमें ज्यादा से ज्यादा काम हुआ है ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ इसी तरीके से PM Care Fund में 58 लाग कारेकरताओं को हमारे कारेकरताओं ने अपने प्रयास से जोडने का प्रयास किया आरोगे सेथिव के साथ करोड़ों लोगों को जोडने का काम किया गया लगबग 8 लाग कारेकरता इस काम में उपर से लेकर के नीचे तक लगे रहे ये आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ और उसी तरीके से लगबग 13800 मंडल में और 709 जिलों में इस काम को अंजाम दिया गया इस काम को पूरा किया गया मैं यहां यह भी चर्चा करना चाहता हूँ कि यह पूरे Feed the Needy कारेकर में बहुत अनूठे अनुभवाए बहुत सी चीजों को समझने का मौका मिला नित प्रति दिन नेने समस्याँ आई और नित प्रति दिन उन समस्याँ का समर्हान करने का काम किया गया मुझे याद है कि यह Feed the Needy में पैकेट बाटने का काम से लेकर आ रहोगी सेत्व और PM केर फंड से जोड़कर फेस मास्क फेस कवर देना यह सब काम तो हमने किया ही लेकिन एक बहुत ही अच्छा काम इसके दोरान हुआ वो हुआ हेल्प लाइन सेंटर के माध्यम से हमारे कारेकरताओं ने हर एक प्रदेश में हेल्प लाइन सेंटर चलाया और उस हेल्प लाइन सेंटर के माध्यम से जो जरुरत मंद को जो जरुरत थी वो हमारे कारेकरताओं ने अपने जगह से उस हेलप लाइन सेंटर को सूचित किया और उसको सूचना देने के कारण उसने वहाँ पर उसका निवारन किया कारे करताओं निवारन किया यह हमको देखने को मिला बहुत संतोश होता है कि नौर्थ हीस्ट के बच्चे जो यहाँ दिल्ली में पढ़ रहे थे पूना में पढ़ रहे थे महराष्ट में पढ़ रहे थे वो पेइंग एस्ट थे पहली तो उनकी समस्थे आई कि वो किराया नहीं दे पा रहे थे इसलिए उनको निकालने की सिती भी आई लेकिन हमारे कारे करताओं को नौर्थिस्ट से कारे करताओं ने फोन किया और हमारे कारे करताओं ने जाकर वहां बातशीच करके उनके रहने का इंतजाम भी किया और उनको लगातार भोजन पैकेट पहुँचाने का काम किया यह हमारे नौर्थिस्ट के बच्चों के लिए किया है नौर्थ हिस्ट के बच्चों ने अपने वक्तवे में इस बात को कहा कि हमें नहीं मालूम था कि इस तरीके से राजनितिक दल भी काम कर सकता है इस तरीके से राजनितिक दल भी सामाजिक पक्ष हो सकता है और उन्होंने अपने धन्यवाद भी दिया अपना वो भी उन्होंने कहा उसी तरीके से हमारे ट्राइबल इलाके वहाँ भोजन नहीं पहुँच रहा था वहाँ के लिए भी हेल्ट प्लाइन सेंटर से फोन आया आसम के दूर दराज इलाके में ट्राइबल्स रहते हैं वहाँ भोजन की विवस्ता नहीं थी काम करने के लिए कोई अपरचुन्टी नहीं रह गई थी काम करने के लिए लेबर को कुछ था नहीं ठेकेदार पैसा नहीं दे रहा था हमारे कारे करताओं ने जाकर वो आसम के ट्राइबल एरिया में वो उरीसा के ट्राइबल एरिया में वो जारकंट के ट्राइबल एरिया में जाकर के काम किया और वहां उनको भोजन सुनिश्चित कराया गया यह मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ इसके साथ साथ एक नई चीज़ देखने को मिली माइगरेंट लेबरर्स के लिए हमारे कारे करताओं ने किस फरकाद से काम किया दो तरीके से काम किया पहले तो माइगरेंट लेबरर्स अपना स्थान छोड़ करके ना जाएं इसकी हम लोगों ने चिंता की दिल्ली हो, करनाटक हो, तामिलनाडू हो, हमें फोन आए और हमारे कारेकरताओं ने वहाँ जाकर के उनके भोजन की विवस्था की ताकि माइगरेंट लेबरल्स वहाँ रहें लेकिन उसके बावजूद भी जो लोग वहाँ से निकल पड़े उनके लिए हर तरीके की सुविधा देने का काम पार्टी के कारेकरताओं ने किया राजिस्थान के कारेकरताओं ने, बिहार के कारेकरताओं ने, उत्तर पड़ेश के कारेकरताओं ने, उत्तर पड़ेश के कारेकरताओं ने सभी लोगों को उत्तर पदेश के बॉर्डर से ले करके बिहार के बॉर्डर तक छोड़ने का काम किया राजिस्तान के लोगों ने राजिस्तान में जो आया उसको छोड़ने का काम किया हर्याना और चंदीगर में लोग कहते हैं कि किस तरीके से आपने हमारी सेवा की है वो लौट करके जो वापस जा रहे हैं वहाँ जाकर के फिर से भार किये जंता पार्टी के साथ संपर्ख सापित कर रहे हैं ये हर्याना की कहानी है ये चंदीगर की कहानी है जिसको हमको समझना चाहिए उनका हमारे अपनी इतनी चिंता की है पंजाब से आने वाले लोगों की चिंता की है और सब को हर दृष्टी से माईगरिन्ट लेबरर्स के चिंता करने का काम किया शेल्टर दिया चरन पाधुकाइं दी short distances के लिए उनको अपने इस्थान तक पहुँचाने के लिए गारियों की वेवस्था की तिलन लाना से बसें भेजी गई हमारी पार्टी के कारे करता लगे हमारे हाँ करनाटक से बसें भेजी गई राजिस्थान वालों ने तो किया ही किया तो इस तरीके से इसको आगे बढ़ाने का काम किया एक बहुत ही अच्छा काम जो हुआ वो हुआ जो बुजर्ग थे जिनकी दवाईयां खतम हो गई थी जिनके घर में देख रहे करने वाला कोई नहीं था जो नौकर थे वो चले गए थे आपको जानकर अश्यर होगा कि भारतिय जन्ता पार्टी के तीन लाख नबेख वोलेंटियर्स ने इन घरों की चिंता की और इनके घरों में लगातार मेडिसिन पहुँचाना कोई डाइबिटिक था कोई किडनी पेशिंट था किसी कोई हार्ट पेशिंट था उनको दवाईयां चाहिए थी हर हफ़ते दवाई चाहिए थी वो हर हफ़ते दवाई पहुचाने का काम और वोलेंटियर के रूप में उनकी निजी सेवा करने का भी काम हमारे 3,90,000 कारेकरताओं ने किया है यह मैं आपके साथ करें महराष्ट ने स्क्रीनिंग में हाथ बटाया महराष्ट की सरकार के साथ मिल करके स्क्रीनिंग में हाथ बटाया उसी तरीके से पूने के अंदर इन लोगों ने अपना सैंपल कलेक्शन में अपना हाथ बटाया सैनिटेशन में और हॉस्पिटल मैनेजमेंट में हाथ बटाया हमारे कारेकरताओं ने हॉस्पिटल की सफाई की और सफाई करके उस हॉस्पिटल के मैनेजमेंट में जहां सफाई कर्मचारी कम पढ़ रहे थे वहां हमारे लोगों ने जोड़ा तो इस तरीके से हर प्रिश्टी से विका इसको साथ में सैंपल कलेक्शन के साथ साथ इसको बढ़ाया गया टेली मेडिसिन सेंटर माराश्ट के कारे करताओं ने चलाया बिहार के कारे करताओं ने कौरेंटाइन सेंटर चलाया और Quarantine Center जो चल रहा था उसमे अपना पूरा का पूरा योगदान किया पूने में एक M.O.U हुआ और वो हमारे जनकल्यान समीती के साथ-साथ और इसमें भारतिय जनता पार्टी के कारे करता और पूने के Municipal Corporation में सैंपल कलेक्शन से लेकर के स्क्रीनिंग के लिए उसमें विवस्ता की गई इस तरीके से भारतिय जनता पार्टी ने काम किया मुझे यह बताते हुए खुशी हो रही है कि जब लॉकडाउन की वस्ता समाप्त होई फीड दे नीडी कारे करम को स्लो डाउन किया गया हमारे कारे करताओं ने तुरंट पूछा अब क्या करना है आगे क्या करना है नीचे तक पूरी पार्टी गैल्बनाइजड है तैयार है जो आप कहेंगे उसको हम करेंगे और आगे हम लोगों ने फिर्जन जागरन का अभियान भी छेड़ा है जिसमों सब चले है प्रदान मंत्री जी आपके कुशल नेत्रतों में देश तो आगे बढ़ी रहा है लेकिन आप जिस तरीके से छोटी हर बातों पर हम सब को मार्दर्शन करते हैं हमारा प्रयास है हम यह तो नहीं कहते हैं कि हम पूरे पर्फेक्शन की ओर बढ़ रहे हैं क्योंकि समस्याएं भी नितनित नहीं हैं उनका निवारन भी हम नितनित नया कर रहे हैं लेकिन आपका जो मारदर्शन हमको मिलता है, उस मारदर्शन के माध्यम से, हम perfection की और जाने का प्रयास कर रहे हैं, और उस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, आज साथ प्रदेश हमारे presentations देंगे, कुछ आयामों को वो हमारे सामने रखेंगे, मुझे पूरा विश्वास है कि आ आपका मारदर्शन हम सब को मिलेगा, और उसके माध्यम से, आगे आने वाले समय में, हम और अच्छे तरीके से काम करने के लिए जुटेंगे, मुझे इतना ही कहना है, बहुत बहुत दूटेंगे.